नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ArvindKejriwal को आज तीन तीन झटके लगे हैं और एक एक झटका इतना तगड़ा है कि पूरी की पूरी आम आदमी पार्टी बिलबिला उठी है। manish sisodia, ArvindKejriwal, sanjay singh को समझ में नहीं आ रहा कि पब्लिक को किस तरह से मुंह दिखाया जाए, किस तरीके से इन सब चीजों को डिफेंड किया जाए। पहला मसला तो यह है कि ये शराब घोटाले में पिछले अठारह महीनों में ArvindKejriwal ने दिल्ली की जनता के अट्ठाईस करोड़ रुपए लुटा दिए, सिर्फ वकीलों का फीस। ये आर टी आई और जानकारियों के आधार पे बहुत सारे आरोप लगाने में माहिर हैं। अब इनकी पोल पट्टी खुल रही है कि पहले दिल्ली की जनता को लूटो, घोटाले करो और उसके बाद जब फंस जाओ तो वही दिल्ली के जनता के पैसे का इस्तेमाल अपनी चमड़ी बचाने में वकीलों को दो। किन किन वकीलों को दिया है आप नाम सुनेंगे, आप भी दंग रहेंगे, पूरी डिटेल में आपको आगे दूंगा। दूसरी खबर, ये जो बवाल चल रहा है मेयर के चुनाव को लेकर, आज बड़ा तगड़ा जवाब, करारा जवाब जिसे कह सकते हैं, एलजी की तरफ से दिया गया है। वो सारी जो दलीलें केजरीवाल की तरफ से दी जा रही थी, एलजी ने साफ साफ कहा यह ArvindKejriwal और आम आदमी पार्टी मेयर के चुनाव और तो और वो जो एल्डरमैन को जो मनोनीत किया गया है उसके ऊपर अफवाह फैला रहा है, झूठी बातें बता रहा है, लोगों को बरगला रहा है। इतना ही नहीं, बड़े ही कटाक्ष तरीके से एलजी ने केजरीवाल को चुनौती दी है कि आओ बैठ के बातचीत करते हैं, तुम्हें नियम कानून समझाते हैं। और तीसरी खबर जिसके बारे में कल capital TV ने खुलासा किया था, किस तरीके से ये सीसीटीवी कैमरा लगाने में Satyendar Jain और केजरीवाल ने घोटाला किया, कैसे सीसीटीवी कैमरा लगाने वाले company B E L bharat electronics limited के ऊपर पहले केजरीवाल की सरकार ने टाइम पे काम खत्म नहीं करने के लिए सोलह करोड़ रुपए के बाकायदा जुर्माना और उसके बाद सात करोड़ रुपए घूस खाकर उस जुर्माने को वेव ऑफ कर देने का केस सामने आया है। केजरीवाल को लगे इन तीन झटकों में सबसे पहले डील करते हैं जो आज की सबसे ताजा गर्म खबर है कि कैसे घोटालेबाजों को बचाने के लिए ArvindKejriwal ने दिल्ली की जनता के अट्ठाईस करोड़ रुपए पानी में बहा दिए। वकीलों को पैसा दिया जा रहा है। भाई चोरी भी करो तुम और उसके बाद जनता के पैसे से डिफेंड भी तुम अपने आप को उस पैसे से करो। क्या खबर आई है? Aam Aadmi Party government in Delhi has paid rupees twenty five crore twenty five lakhs to lawyers fighting for it in the alleged Delhi excise policy scam case, while its total spending for lawyers' fee was rupees twenty-eight crore ten lakhs over the last twenty-eight months. According to Raj Bhavan sources, senior advocate Doctor Abhishek Manu Singhvi received eighteen crores ninety-seven lakh of the rupees twenty-five crore twenty-five lakhs, while another lawyer, Rahul Mehra, who has often appeared in jailed Minister Satyendar Jain's case, got rupees five crore thirty lakhs during the period. वाह, लूट लो जितना लूटना है। ये राहुल मेहरा कौन है? पहले आम आदमी पार्टी का प्रवक्ता होता था। केजरीवाल महान है इसलिए महानता दिखाता था। फी लिया है इन्होंने, फी लेकर के दिक्कत क्या है? ये जो Satyendar Jain को डिफेंड कर रहे हैं या फिर शराब घोटाले में जिसे डिफेंड किया जा रहा है, क्या ये ईमानदारी है कि घोटाला करने के बाद आप लोगों को कोई सरकार के ऊपर तो हो नहीं रहा, इंडिविजुअल नाम है, सी बी आई के चार्जशीट में पंद्रह लोग हैं, तीन अधिकारी, एक मिनिस्टर और बाकी प्राइवेट प्लेयर्स हैं। ये अठारह अठारह करोड़ रुपए अभिषेक मनु सिंघवी को क्यों दिया जा रहा है? क्या सेटिंग और गेटिंग हो रही है इस सब चीजों में? ये दिल्ली की जनता पूछे कि नहीं? आपको बचना है, अपनी चमड़ी बचानी है, अपना पाप तुमको धोना है, अपने पैसे से धो। दिल्ली के टैक्स पेयर के पैसे का इस्तेमाल ये जायज नहीं है। और इसलिए क्योंकि ये ArvindKejriwal अपने आप को भ्रष्टाचार से के खिलाफ लड़ने वाला एक योद्धा बताता था, किस चीज से युद्ध कर रहा है ये साफ साफ अब नजर आ रहा है। भ्रष्टाचार के मामले में दूसरी खबर, जो दूसरा झटका लगा है, जिसके ऊपर बहुत जल्द जांच बिठने वाली है, इस केस की भी जांच होगी, जिसमें यह पाया गया कि सी सी टी वी कैमरा लगाने वाली कंपनी bharat electronics लिमिटेड के ऊपर केजरीवाल की सरकार ने बड़े पंप एंड शो के साथ यह घोषणा की थी कि भाई कंपनी वाले ने टाइम पे सी सी टी वी नहीं लगाया, इसलिए सोलह करोड़ रुपया इसके ऊपर जुर्माना डाला जा रहा है, और अंदर खाने Satyendar Jain ने डील कर लिया। और ये सारी जानकारी बी ई एल के अंदर चल रहे एक इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो आरोपी वहां पे थे, जिन्होंने ये सारी जानकारियां दी, वो सब मिनट्स ऑफ the meeting जो एक लीगल डॉक्यूमेंट है उस दौरान तय की गई है। सारा कुछ कैमरे में कैद है कि किस तरीके से चुनाव के लिए, यहां तक उसमें कहा गया है कि असेंबली इलेक्शंस आ गए थे, सोलह करोड़ रुपए बाकायदा एक डेकॉय क्रिएट किया गया कि भाई बीईएल के ऊपर हम इतना फाइन लगा रहे हैं, और अंदर खाने Satyendar Jain ने डील कर ली जोगिंदर सिंह नाम के शख्स से, जो बीईएल का रिप्रेजेंटेटिव है, वो खुद बता रहा है कि मैं इंचार्ज था और बाद में सेटल किया गया। सेटल भी कैसे किया गया? बीईएल तो वैसे डायरेक्टली पैसे नहीं दे सकती, तो जो वेंडर्स हैं उसके पैसे बढ़ाए गए ताकि इनको घूस खिलाई जा सके। घूसखोरी में केजरीवाल ने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिया। ऐसा कोई डिपार्टमेंट नहीं बचा जिसमें इसकी चोरी रंगे हाथ पकड़ी नहीं गई हो। अब तीसरा मसला जिसको लेकर के बवाल चल रहा था तीन चार दिनों से, वो बकायदा एक ही रट लगाए हुए था कि एलजी साहब ने गलत फैसला ले लिया, ये एल्डरमैन की नियुक्ति गलत हुई है, ये जो प्रोटेम स्पीकर एमसीडी के अंदर जो नियुक्त किया गया वो भी गलत है, और लगातार वो चिट्ठी भी लिख रहे थे कि एलजी साहब ये बताएं कि संविधान में अगर लिखा हुआ है कि एलजी स्लैश एडमिनिस्ट्रेटर, इसका मतलब क्या होता है? भाई इसका मतलब वही होता है जो लिखा हुआ है। एलजी और एडमिनिस्ट्रेटर, एलजी एडमिनिस्ट्रेटर हैं और एलजी भी हैं हिंदू दिल्ली के अंदर में, तो यह फैसला चीफ मिनिस्टर को तो नहीं दिया जाएगा। लेकिन दलील इनकी यह है कि जो कानून नहीं कुतर्क के ऊपर आधारित है, वो लगातार केजरीवाल चिट्ठी लिख रहा है कि कि जहां जहां एलजी लिखा हुआ है, जहां जहां एडमिनिस्ट्रेटर लिखा हुआ है, वहां वहां केजरीवाल के इशारे पे एलजी काम करे। सॉरी, दिल्ली कोई पूर्ण राज्य नहीं है कि जहां गवर्नर को वहां की लोकल गवर्नमेंट सरपास कर सके। अभी भी स्पेशल स्टेटस जरूर मिला हुआ है, लेकिन केंद्रीय शासित राज्यों के लिस्ट में दिल्ली अभी भी एग्जिस्ट करती है। इसलिए नियम का छलावा, कानून का छलावा देकर के ये लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रहा है। दरअसल इसका इंटेंशन ये है कि ये बवाल करके किसी तरीके से मेयर का चुनाव ना होने दे, और डर इस बात का है इसे कि कहीं स्टैंडिंग कमेटी में इसके हाथ से ताकतें चली गई तो फिर ये चोरी नहीं कर पाएगा, क्योंकि सारे इकोनॉमिक पावर्स जो हैं वो मेयर के पास नहीं बल्कि स्टैंडिंग कमिटीज के पास होते हैं दिल्ली के अंदर में, और वहां ये कब्जा करना चाहता है और ये एलजी होने नहीं देंगे।
तो चिट्ठी का दौर चल रहा था, तो आज एलजी ने बस कुछ घंटे पहले एक चिट्ठी लिखी ArvindKejriwal को, यह कहा कि बहुत चिट्ठी आप लिख रहे हैं, और अप्रिशिएट भी किया कि खैर चलिए देर आए दुरुस्त आए, कि अब आपको दिल्ली के गवर्नेंस में भी कुछ इंटरेस्ट आपका जगह है, अदरवाइज आप तो हो कभी पंजाब तो कभी गोवा तो कभी गुजरात तो कभी उत्तराखंड तो कभी हिमाचल, इलेक्शंस में ही बिजी थी। लेकिन खैर अब आप इंटरेस्ट दिखाना शुरू कर दिए हैं तो फिर आपस में आमने सामने बैठ जाते हैं। ये जो टकराव की स्थिति एलजी और चीफ मिनिस्टर के बीच जो हो रही है, इसको खत्म करने के लिए हम लोग वार्तालाप करेंगे। आइए, आपका स्वागत है, आपसे बातचीत करेंगे। लेकिन आप जो ये अफवाह फैला रहे हो कि जो पांच लोगों को हमने रिकमेंड किया था उसे आपने नहीं चूज किया, अपने मन से प्रोटेम स्पीकर बना दिया, ये तमाम चीजें के ऊपर एलजी ने साफ साफ लिखा कि आपने जो अपने मुकेश गोयल का नाम प्रोटेम स्पीकर के लिए जो आपने दिया वो इसलिए रिजेक्ट मैंने किया क्योंकि इसके ऊपर एमसीडी चुनाव के अंदर एक करोड़ रुपए लेकर टिकट बांटने का आरोप था, इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। तो ऐसे बेईमान आदमी के ऊपर, ऐसे आरोपी के को प्रोटेम स्पीकर कैसे बनाया जा सकता है? दूसरा नाम आपने सुलझाया किसी प्रीति जो पार्षद हैं, उसका भी हमने इसलिए रिजेक्ट किया क्योंकि आपको शायद मालूम नहीं हो, लेकिन हमने पता कर लिया कि उसके ऊपर क्रिमिनल केसेस चले हुए हैं, एक से एक, एक के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप, पैसे लेकर टिकट बेचने का आरोप, दूसरे के ऊपर क्रिमिनल केस, और आप उसे स्पीकर बनाना चाह रहे हो एमसीडी का। वाह, ये राजनीति को साफ करने आए थे, पूरी तरीके से कीचड़ में जो है अपने आप को सान लिया है। दो और नाम थे, एलजी ने बताया कि एक तो पांचवी पास है, दूसरी दसवीं पास है, तो चार नाम ये हो गए। पांचवा नाम जो आपने दिया उससे कहीं बेहतर, क्योंकि उनके पास सिर्फ पांच वर्ष का एक्सपीरियंस है, हमने दस साल के एक्सपीरियंस वाले महिला को हमने प्रोटेम बनाया। कौन सा गलत काम किया? एक तो अधिकार प्रोटेम स्पीकर कौन नियुक्त करेगा ये एलजी के पास है, लेकिन फिर भी आपने जो सजेशन दिया उसको हमने कंसिडर किया और हम बता रहे हैं आपको कि किस ग्राउंड पे हमने आपके सजेशंस को रिजेक्ट किया। चोर उचक्के भ्रष्टाचारियों को आप ओहदे पे बिठाओगे और एलजी चुपचाप कठपुतली की तरह आपकी बातों पे हाँ में हाँ करेगा। ये स्थिति तो अभी पैदा नहीं हुई है। उसके लिए आपको मृदुभाषी होना पड़ेगा, राजनीति कम और कोऑपरेशन ज्यादा करना होगा। लेकिन केजरीवाल तो पूरी दुनिया से लड़के खुद अपनी हेकड़ी चलाने के लिए, भ्रष्टाचार और चोरी करने के लिए ये सब काम करते हैं। तो आज तीनों जगह पे मुंह खानी पड़ी है केजरीवाल को। अब देखना यह है कि मीडिया वाले भी बिक गए हैं या ये सवाल उठाएंगे कि अट्ठाईस करोड़ रुपए दिल्ली की जनता का कहां गया। क्या मीडिया वाले ये पूछेंगे कि ये जो सी सी टी वी कैमरास स्टोरी तो बड़ी चल रही है अंजलि की, कि कहां से कहां गई नहीं गई, कोई सवाल पूछ रहा है केजरीवाल से? क्या केजरीवाल तुमने तो कहा था कि दो हज़ार उन्नीस तक हम हर चौक चौराहे पे हर गली में सीसीटीवी कैमरा लगा देंगे, कहां है वो कैमरा? और नहीं लगा तो उसके लिए आपने जो जुर्माना दिया उसमें भी घूस खा लिया तुमने। कोई मीडिया उठाएगा ये सवाल? नहीं उठाएगा। सबके मुंह पैसे से बंद कर दिए गए हैं। और तीसरा जो सबसे अभी जो सबसे ज्वलंत है, मेयर के इलेक्शंस को लेकर के जिस तरह की अफवाह केजरीवाल उड़ा रहा है कि ये जो दस लोगों को नॉमिनेट किया गया वो मेयर के इलेक्शन को प्रभावित करने के लिए, तो नियम कानून के मुताबिक बिल्कुल बात साफ है कि इन लोगों के पास जो मनोनीत पार्षद होते हैं, जो अल्डरमैन कहलाते हैं, उनके पास मेयर और डिप्टी मेयर के इलेक्शंस में वोटिंग राइट्स नहीं है। लेकिन फिर भी जब झूठ और अफवाह केजरीवाल ना फैलाए तो फिर ये राजनीति का नटवर लाल कैसे कहलाएगा। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।